हेलो दोस्तों, वेलकम करता हूं आप सभी का एक बार फिर से। आप देख रहे हैं Wah simple, मैं आपके साथ शमशाद हुसैन। आपसे क्षमा चाहता हूं, वीडियो में थोड़ा सा नॉइज़ आपको देखने को मिल सकता है क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है और बिना फ़ैन चलाए वीडियो बनाना असंभव है, तो इसको माइंड मत करिएगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं अपडेट के बारे में। तो जो अपडेट निकल कर आ रहा है बिहार की तरफ से, बहुत ही बढ़िया अपडेट है। यहाँ पर आपको बता दें, निजी नलकूप योजना को लेकर है। निजी नलकूप योजना क्या है, पहले इसके बारे में हम आपको विस्तार से बता देते हैं, इसके क्या फ़ायदे हैं, क्या बेनिफिट्स हैं। आपको याद होगा, अगर आप हमारे पुराने सब्सक्राइबर्स होंगे तो एक साल पहले हमने इस पर वीडियो बनाया था, जो कि बहुत सारे लोगों ने इस योजना का लाभ भी लिया था। निजी नलकूप योजना, मान लीजिए आपके पास सिंचाई के लिए ज़मीन है, ठीक है, और उसमें आप आलू लगाते हैं, प्याज लगाते हैं, टमाटर लगाते हैं, आ, खेती करते हैं, तो उसको पटाने की ज़रूरत पड़ती है। चूँकि अभी तो बारिश हो रही है, लेकिन कभी ऐसा भी यहाँ पर वक्त आता है जब सुखाड़ हो जाता है, बारिश ही नहीं होती है, और ऐसी स्थिति में आपको पंप से पटाना पड़ता है। चापाकल से तो पटा नहीं पाओगे आप, तो उसके लिए आपको बोर कराना पड़ेगा। बोर कराओगे आप 80 फीट 100 फीट, ठीक है, तभी जा कर के आप उसको आ, अंदर में पंप जो होता है उसको लगा करके आप जो है पटवन कर सकते हो, अपने खेती का सिंचाई कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर अभी आप अगर प्राइवेट से लगवाने जाते हो पंप, तो आपको बता दें यहाँ पर प्राइवेट से लगवाने के लिए आपको बहुत सारे पैसे लगते हैं, ठीक है। लेकिन अब जो सरकार की तरफ से ये नई वाली स्कीम निकल कर आ रही है, ये आपके लिए बड़ा ही फ़ायदेमंद साबित होगा। यदि आपके पास ज़मीन है, सिंचाई करना चाहते हैं, पंप लगवाना चाहते हैं जो नलकूप है, तो अब आपके लिए ये खुशखबरी निकल कर आ रही है। क्या है, आइए हम आपको विस्तार से बताते हैं। निजी नलकूप योजना अतिरिक्त अनुदान के साथ फिर शुरू होने जा रहा है। आ, आपको बता दें, यहाँ पर राज्य में खेती को बढ़ावा देने के लिए यहाँ पर सरकार चाह रही है कि जो खेती है उसका ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर प्रोडक्शन हो, ठीक है, ताकि लोग जो है मजबूर भी ना रहें और लोगों को सिंचाई का साधन से कोई कमी हम अपनी तरफ से नहीं दे, सरकार ऐसा सोच रही है, और उनका जो है रोज़गार भी बढ़े, क्योंकि कोरोना कोरोना ने जो है पूरा कमर तोड़ कर रख दिया है बिहार वासियों को। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि राज्य में खेती को बढ़ावा देने और समय पर सिंचाई सुनिश्चित करने के लिए सरकार अतिरिक्त अनुदान के साथ निजी नलकूप योजना लाने पर अभी विचार कर रही है। बहुत ही जल्द इसको पारित कर दिया जाएगा। इसमें पहले भी बिहार शताब्दी निजी नलकूप योजना के तहत इस तरह की योजना थी, आपको हमने बताया, एक साल पहले ही हमने वीडियो बना दिया था और आपको इस योजना के बारे में जानकारी दे दिया था। बहुत सारे लोग इस योजना का लाभ भी ले चुके हैं। आगे आपको बता दें, नलकूप योजना के तहत इस तरह की योजना थी, लेकिन नई योजना में अनुदान की राशि को जो है बढ़ा दिया गया है, ठीक है। इस तैयारी से लघु जल संसाधन विभाग कर रहा है। इसे राज्य कैबिनेट से मंजूरी मिलने के बाद, यानी राज्य कैबिनेट से भी मंजूरी नहीं मिली है, अगर वहां से मंजूरी मिल जाता है तो इसको लागू कर दिया जाएगा। पहले अगर हम बात करें यहाँ पर पहले इस योजना में क्या मिलता था, तो 70 मीटर तक की गहराई के नलकूप के लिए तीन सौ अट्ठाईस रुपये प्रति मीटर की दर से सरकार की तरफ से यहाँ पर अनुदान मिलता था। अधिकतम यहाँ पर पंद्रह हज़ार रुपये मिल जाते थे सब्सिडी, ठीक है, पंद्रह हज़ार रुपये आपको मिल जाता था, दस हज़ार, बारह हज़ार, अधिकतम पंद्रह हज़ार मिल जाता था।
और वहीं अब 100 मीटर तक की गहराई के लिए नलकूप का जो योजना है इसमें पाँच सौ संतानवे रुपये प्रति मीटर से अब आपको सरकार देगी, यानी अधिकतम पैंतीस हजार रुपये तक यहाँ पर आपको अनुदान मिलेगा। तो बहुत अच्छी बात है। Online इसकी प्रक्रिया होगी। आपको बता दें, इस योजना का लाभ लेने के लिए किसानों को Online आवेदन करना होगा, ऑफलाइन आवेदन नहीं है, Online ही आवेदन करना होगा। इसके लिए किसान के पास कम से कम 40 डिसमिल 40 डिसमिल खेती का ज़मीन होना जरूरी है। भैया आपके पास 40 डिसमिल खेती का ज़मीन है तभी आप कर सकते हैं। यहाँ पर यह नहीं बताया गया है कि रैयत हैं या फिर गैर रैयत, ठीक है, यानी ये खुद का ज़मीन है तभी ले सकते हैं या दूसरे का ज़मीन है तभी ले सकते हैं, वो चीज़ क्लियर नहीं किया गया है। लेकिन मैं जहाँ तक आपको बताऊँ, आपके पास अपनी ज़मीन होनी चाहिए चालीस डिसमिल, तभी आप इस योजना के लिए एलिजिबल हैं, Online अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन में किसानों को आधार कार्ड, पासबुक की छाया प्रति व एलपीसी देनी होगी। एलपीसी यानी लैंड पोजीशन सर्टिफिकेट, भूमि स्वामित्व प्रमाण पत्र, ठीक है, जो आपको अंचल से बनता है, वो सर्टिफिकेट भी आपको यहाँ पर देना होगा। किसानों को अपने आवेदन की स्थिति की जानकारी Online ही मिल सकती है। आ, जो इसकी Online प्रक्रिया होगी, अगर आप उसका स्टेटस स्थिति को चेक करना चाहते हैं तो इसकी जानकारी Online ही मिलेगी। बहरहाल आपको बता दें, इस योजना के लिए जैसे ही आ, सरकार के तरफ से, कैबिनेट की तरफ से मंजूरी मिल जाता है, अब आ, ये लागू हो जाता है, ठीक है, ज़मीनी स्तर पर, तो हम आपको एक वीडियो के माध्यम से बता देंगे कि Online प्रक्रिया क्या है, Online कैसे आपको करना है। फिलहाल वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बिहार से जो भी इंफॉर्मेशन निकल के आता है, जो आपके डायरेक्ट फायदे का हो, काम का हो, वही इंफॉर्मेशन हम आप तक पहुंचाते हैं। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो एक और फ्रेश टॉपिक के साथ। जाते जाते हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लीजिए, वहां पर आप हमें डीएम कर सकते हो किसी मनचाहा टॉपिक पर वीडियो बनवाने के लिए। शुक्रिया।